आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज हम एक ऐसे भक्त के बारे में बता रहे हैं जिनको सुनकर आपके दिल में भी लड्डू गोपाल के प्रति और श्रद्धा भक्ति बढ़ जाएगी। तो ये जो हैं, ये हैं गोपाल दास तिवारी। ये लड्डू गोपाल के बहुत बड़े भक्त थे, जिसको कहते हैं परम भक्त। ऐसे थे ये जिनका कि निधन हो चुका है। और ये कैसे थे, कैसे इनको लड्डू गोपाल मिले और इन्होंने क्या प्रण किया था और फिर वो इच्छा इनकी पूरी हुई कि नहीं, तो इस कहानी के माध्यम से आप सुनिएगा कि ये कौन थे। और इनके ये जो लड्डू गोपाल है ना, ये इन्होंने नाम रखा था मुच्चू गोपाल। तो ये कहानी ज़रूर सुनिएगा। और ये जो वीडियो देख रहे हैं वो आप लोग भी लड्डू गोपाल के भक्त हैं तभी देख रहे हैं। तो अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कर दिया करिए और चैनल में न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये जो गोपाल दास तिवारी जी हैं, ये हैं vrindavan में रहते थे थे vrindavan के नहीं, ये रहते थे दिल्ली में। इनका था गांधीनगर मार्केट में खुद का व्यापार, कपड़ों की शॉप थी, जो कि लड्डू को वो कहते थे। पहले एक वीडियो मैंने इनका बहुत पहले डाल चुका है, आप देख लीजिएगा। तो उन्होंने अपने जब शॉप जाते थे ना अपनी, तो ये अपने लड्डू गोपाल को लेके जाते थे। मतलब इतनी प्रीति थी इनको अपने लड्डू गोपाल से, इतना प्यार था। और वही प्यार, और भगवान ना हमेशा सिर्फ भाव देखते हैं, सिर्फ प्रेम देखते हैं, जो कि निश्चल प्रेम हो, जिसमें कोई कपट ना हो, कुछ नहीं। तो ये क्या करते थे गोपाल दास जी, जब ये अपनी शॉप जाते थे तो इनको भी अपने साथ लेके जाते थे। और जहाँ पे जिस गद्दी में ये बैठते थे, इन्होंने अपना अपना वो कर लिया था कि इतना जो है ये तुम्हारा है, तुम्हारा जो भी बिकेगा वो तुम्हारे पैसे, और उस पैसे से ये इनके अकाउंट में जमा, इनका अलग से अकाउंट था और उनका अलग था। तो इन्होंने बहुत सारे पैसे, उनके कई लाख रुपए हो गए थे। तो फिर क्या किया था कि उस पैसे से ये vrindavan आए, मतलब अपने पैसे और ये पैसे दोनों जोड़ के, और फिर vrindavan में इन्होंने एक मकान लिया और कुछ वर्षों तक वहाँ पे रहे। फिर अचानक से इनके मन में एक बार ऐसा भाव आता है, और ये भावना सिर्फ लड्डू गोपाल के भक्त को, दूसरों को तो लगेगा है पागल हो गया है, कुछ नहीं है तो ये कर रहा है, ऐसा नहीं है। ये भगवान लड्डू गोपाल के प्रेमी जो होते हैं ना, जो भगवान के प्रेमी होते हैं, तो उनको वो भाव समझ में आते हैं। तो उनके मन में आया कि यार सब जाते हैं, जो भी, अगर मैं इनको बच्चा माना हूँ, अगर मैं इनको औलाद माना हूँ, तो फिर इनको क्यों नहीं पढ़ा सकता मैं, ये क्यों नहीं स्कूल जा सकते, ऐसे इनके मन में विचार आया। तो वहीं पे vrindavan में ही सांदीपनी मुनि का एक स्कूल है। तो वहाँ पे ये गए और एडमिशन के लिए बोले। तो पहले तो वहाँ के टीचर, भाई कोई भी स्वाभाविक सी बात है, कोई कैसे किसी मूर्ति या किसी लड्डू गोपाल के एडमिशन कर सकता है, कोई नहीं करेगा। तो उन्होंने भी कहा कि ऐसे थोड़ी होता है, ये कोई वो थोड़ी यहाँ पे स्कूल है, बच्चे आते हैं और आप कैसे मजाक कर रहे हैं। तो उन्होंने फिर बड़े अपना दर्द बताया और बहुत दुखी हो गए। फिर मैं फिर उन्होंने अपने मन की बात बताई कि मैं इनको एक पुत्र के रूप में मानता हूँ, बेटे के भाव से इनको इनकी सेवा कर रहा हूँ मैं, तो मैं चाहता हूँ कि मेरा भी बच्चा पढ़े। और फिर ऐसे जब वो तो वो भी धार्मिक थी, वो भी पांडे थी कि तिवारी थी, वो वहाँ की जो प्रिंसिपल थी, तो उन्होंने भी समझा उस भाव को और फिर उन्होंने एडमिशन किया अपने स्कूल में। बहुत अच्छे से सब कुछ चल रहा था। और ये जो थे इनके और इन्होंने अपने लड्डू गोपाल का नाम रखा था मुच्चू गोपाल, प्यार से ये इनको मुच्चू कहते थे अपने लाला को, लड्डू गोपाल को। तो इनके गोपाल जी रोज़ कैसे आते थे, रिक्शा से गोपाल दास जी आते थे स्कूल, उनको लेके आते थे और वैसे ही यूनिफॉर्म उनकी सिलवाते थे, जो स्कूल में ड्रेस चलती है ना, वैसे ही वो ड्रेस सिलवाते थे अपने मुच्चू गोपाल के लिए। और वो ड्रेस पहन के वो आते थे स्कूल, बॉटल, टिफ़िन सब कुछ लेके आते थे और इतने प्यार से सब कुछ चल रहा था। और हमेशा ये कहते थे अपने घर परिवार रिश्ते वालों से कि मेरा कोई करे ना करे, मेरा लाल मेरे साथ है और मैं इतना खुश हूँ, इतनी खुशी तो मुझे अपने बच्चों में नहीं मिलती जितनी खुशी मैंने इस मुच्चू को पाके मिली है। मतलब जब से उनके जीवन में ये मुच्चू गोपाल आए थे ना, तब से उनका जीवन ही परिवर्तित हो गया था। देखो इंसान जोड़ता है पैसे, पैसे के लिए मरा जाता है, लेकिन हर चीज़ खुशी जो होती है ना पैसे बस में नहीं होती। आप कभी भगवान की भक्ति करके देखो, उस उसमें जितनी खुशी है ना, उस उतनी खुशी संसारिक चीज़ों में नहीं है। तो वो अब इनमें ही लगे रहते थे। घर में के लोग कभी कभी ना वैसे हो जाते थे कि क्या है जब देखो तब उनसे ही बातें करना, उनसे ही उनको वो भाव समझ में आते थे। कभी कभी क्या होता था, इनकी वाइफ जैसे इंटरव्यू लेने के लिए वो कई बार मैंने उनके वीडियोस देखे हैं, तो वो कहती थी कि कई बार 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 इनके कपड़े बदलते थे, तो मैं एक आध बार ऐसे बोल देती कि क्या है आप करते रहते हो जब देखो दो बार तीन बार चार बार। तो वो कहते थे कि अरे इसको पसंद नहीं आ रहे तो मैं क्या करूँ, इसको दूसरे पहनना है ऐसे। और कभी मंदिर गए बिहारी जी, आप vrindavan में ही रहते थे तो बिहारी जी के मंदिर जाना तो स्वाभाविक सी है बात है, तो वहाँ जाते थे, वहाँ से आते और है तो अच्छे खासे कपड़े पहने रहते, आते फिर कपड़े चेंज कर लेते। कभी कभी पकड़ पगड़ी दिन में चार चार पाँच पाँच बार बदलते। जब पूछ पूछा जाता कि ये क्या हो रहा है तो कहते कि इनको ये पसंद ही नहीं आ रही हैं। तो ये भक्त के भाव होते हैं। तो एक बार उन्होंने कहा था अपनी वाइफ से और अपने बेटे से, उनके एक बेटा एक बेटी हैं और ये गोपाल जी थे। तो उन्होंने कहा था कि जब मैं ख़त्म होऊंगा, जब मैं मरूंगा तो मेरा जो संस्कार है, मेरा अंतिम संस्कार मेरे मुच्चू से कराना, क्योंकि वही मेरा बेटा है और ये तो सांसारिक बेटे हैं, लेकिन असली बेटा जो है मेरा वही है और वही मेरा सब कुछ करेगा। तो आ, क्या और जो भगवान के भक्त होते हैं ना, उनकी मृत्यु तो भगवान, ऐसा लगता है कि भगवान स्वयं लेने आते हैं और सच में ऐसे ही होता है। इतनी अच्छी तिथि मिली उनको, इतनी अच्छी मृत्यु हुई कि अच्छे अच्छे बड़े बड़े साधु महात्माओं को नहीं मिलती है। आए वो कहीं मंदिर, इस्कॉन जाते थे मंदिर, वो अधिकतर इस्कॉन मंदिर जाते थे, बिहारी जी के मतलब मंदिरों से जुड़े हुए थे। तो इस्कॉन मंदिर से आए और वहीं पे बैठ गए अपने लड्डू गोपाल के पास। उस दिन उनका जो सिंहासन था वहीं पे नीचे ज़मीन पे ही बैठ गए, उनसे बातें करते रहे। अचानक उनकी वाइफ आई तो उनकी आवाज़ में ना थोड़ी सी लड़खड़ाहट सी थी, जैसे नहीं कि आवाज़ अजीब सी हो, जब भारी भारी सी लग रही थी। उन्होंने पूछा कि क्या हुआ, तबीयत से ठीक नहीं है क्या? तो उन्होंने कहा कि लग रहा है मुझे ऐसे। और उनसे ही बात जब ऐसे ऐसे जब बोले तो उन्होंने, उनकी जो वाइफ थी उन्होंने बोला अपने बेटे को कि जाओ डॉक्टर को बुला लाओ या डॉक्टर को दिखा दो। तो उन्होंने बोला कि नहीं, डॉक्टर के पास की, डॉक्टर के पास ले जाने की ज़रूरत नहीं है। और ऐसे ही अपने laddu gopal से बातें करते करते कि लाला अब मेरे जाने का टाइम आ गया है और तू अच्छे से रहना, अपने अब जैसे रहता था वैसे ही रहना, और इनसे अगर कोई जो घर के सदस्य इनसे अगर कोई गलतियाँ अगर हो जाया करें तो माफ़ कर देना और तू अच्छे से रहना, अब मेरे जाने की बारी। लेकिन जो मैं कहा था कि जब मैं मरूँगा तो अंतिम जो संस्कार है वो तू ही करना। ये सब वो सुन रही तो वो क्या कैसी बात कर रहे हो आप, और अच्छा नहीं लगता ऐसे मत बोलो। तो बोले नहीं, ये तो स्वाभाविक सी बात है, जो आएगा वो तो जाएगा, ऐसे करके। और वो बोलते हैं तो सोचो बोलते बोलते ही ऐसी बात कर रहे हैं उनसे, और और भी अपने मन की बातें जो भी जैसे रोज़ करते थे वो, उनको किसी से कोई मतलब नहीं रहता था। जब वो स्कूल जाते थे ना तो अगर उनकी वाइफ बना दी टिफ़िन तो ठीक है, नहीं कभी ये भी नहीं कहते थे कि वो जा रहे स्कूल जाना है तो तू टिफ़िन बना, खुद चले जाते थे और अपने लड्डू गोपाल के लिए टिफ़िन बॉटल तैयार करते, रिक्शा में बैठते, और रिक्शा भी उन्होंने स्कूल के लिए लगाया हुआ था, तो टाइम से वो रिक्शा वाला आ जाता और छोड़ के आते, फिर लेने के टाइम पे फिर जाते आते, ऐसे इनकी दिनचर्या चल रही थी। भगवान की कृपा से इतना अच्छा था, इतना अच्छा सब कुछ चल, चल रहा था। इनकी वाइफ बताती है जब वो लौट के आई, जब देखती हैं तो उनका सिर और उनके जो लड्डू गोपाल थे उनकी गोदी में ऐसे पड़ा हुआ है। तो सोचो बिहारी जी लड्डू गोपाल भगवान स्वयं आए उनको लेने। इतनी अच्छी मृत्यु जब आके देखती हैं तो उनके शरीर में प्राण नहीं थे, वो जा चुके थे। बात करते करते ही वो भी भगवान से। तो जो भगवान के भक्त होते हैं ना, जो भगवान के सच्चे भक्त होते हैं, उनको भगवान स्वयं लेने आते हैं। तो इतने दयालु, इतने कृपालु होते हैं हमारे लड्डू गोपाल, हमारे बिहारी जी। और फिर जैसा उन्होंने कहा था कि जब मैं मर जाऊं तो मेरा अंतिम संस्कार मुखाग्नि जो होती है वो मेरे मुच्चू से करवाना, तो ऐसे ही हुआ, जैसा उन्होंने कहा था वैसे ही करवाया गया। उनके जो बेटा था उनकी गोदी में इनको लड्डू गोपाल को लेके, क्योंकि लड्डू गोपाल अब कैसे वो करेंगे, तो इसी तरीके से तो भाव मिलना चाहिए। उनका भाव था कि मेरा संस्कार ये करें, तो आखिरी में वही सब कुछ किए। एक साधु के जैसे उनको मृत्यु मिली, जैसे बड़े बड़े संतों को मिलती है। और बहुत से तो ऐसे संत हैं कि संतों को भी नहीं मिल पाती, जो कि पूरा जीवन भगवान के उसमें लगा देते हैं। तो जो भगवान के, ज़रूरी नहीं कि जब हम संत बने, साधु महात्मा गृहस्थी छोड़ें तभी ये सब कुछ हुआ, बिल्कुल ज़रूरी नहीं। आप सिर्फ भगवान में सच्चे हृदय से मन लगाएंगे ना तो भगवान आपकी हर एक पुकार सुनते हैं, हर एक चीज़ करते हैं, जो आप चाहते हैं वो हर एक चीज़ होती है। बस आप सच्चे हृदय से उनसे जुड़िए और उनसे कहिए। तो ऐसे हैं हमारे लड्डू गोपाल। तो बोलिए लड्डू गोपाल की जय। वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करिएगा। राधे राधे।